हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले हैं, एक सब्सक्राइबर ने हमसे कमेंट करके पूछा है कि उनकी जो है Monthly सैलरी पच्चीस हज़ार रुपये है, तो उनको जो है कितना Home Loan मिल सकता है। तो इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। और उनको जो है कोटक महिंद्रा से ही Home Loan चाहिए, तो हम उसके बारे में बात करेंगे कैसे जो है अपना आप एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हो और अगर आप इतना कितने Home Loan लेने के लिए एलिजिबल हो तो उस Home Loan की जो है Monthly EMI भी हम कैलकुलेट करके आपको बताएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Desi Profit Talk को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जो पूरा वीडियो है वो आखिर तक वॉच करिएगा, आपको यहाँ से काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, एलिजिबिलिटी चेक कर लेते हैं। तो ये है कोटक महिंद्रा की साइट है। तो यहाँ चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको कुछ जो आपके क्वेश्चन वगैरह वो आपको यहाँ पे फिलअप करने पड़ेंगे, कुछ आंसर वगैरह। तो जैसे यहाँ लिखा है are you Salaried और Self-Employed, तो यहाँ से सबसे पहले सेलेक्ट करना होगा कि आप Salaried इंडिविजुअल हो या Self-Employed इंडिविजुअल हो या Self-Employed नॉट इंडिविजुअल हो। Salaried मतलब किसी कंपनी वगैरह में काम करते हो, और Self-Employed इंडिविजुअल मतलब आपकी कोई शॉप वगैरह है, और Self-Employed नॉन इंडिविजुअल मतलब जो है कोई प्रोफेशनल्स वगैरह हैं जो कि डॉक्टर इंजीनियर ये वगैरह आते हैं जो। तो मैंने मान लिया कि हम जो है Salaried पर्सन है वो। आर यू एग्जिस्टिंग कस्टमर, क्या आप जो है कोटक महिंद्रा में आपका अकाउंट है? तो मैंने अभी के लिए मान लिया कि नहीं है, कि अगर होएगा भी फिर उसके बाद हम भी और देखेंगे, यस करके भी हम आपको बताएंगे। फिर जो आपकी Monthly इन हैंड सैलरी है वो कितनी आती है, तो उनकी जो Monthly सैलरी है वो उन्होंने बताया था कि मुझे Monthly सैलरी जो है वो पच्चीस हज़ार के करीब मिलती है। तो हमने यहाँ पे मान लिया पच्चीस हज़ार रुपये उनकी Monthly सैलरी है। और फिर यहाँ पे देखना होगा माई करंट एग्जिस्टिंग EMI, तो आपकी जो है अगर पहले आपने कभी कोई लोन लिया है या आपका कुछ आपने कोई भी जैसे फ्रिज टीवी वगैरह फाइनेंस पे करा रखी है तो आप कितनी EMI उसकी भरते हो, तो वो अगर है तो यहाँ पे डाल सकते हो, अगर नहीं है तो आप यहाँ पे ज़ीरो सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक है। अब टेन्योर, टेन्योर आपको कितना लेना है, तो टेन्योर मैंने जो है मान लिया कि आपको लेना है दस साल के लिए। तो यह देखिए मैंने ईयर जो है दस साल ले लिया। अब जो है माई करंट इंटरेस्ट रेट, अब करंट इंटरेस्ट रेट जो है वो क्या चल रहा है, तो कोटक महिंद्रा का हम पहले चलते हैं इंटरेस्ट रेट देख लेते हैं Home Loan का। तो इनका जो Home Loan का इंटरेस्ट रेट की स्टार्टिंग है फॉर Salaried इंडिविजुअल के लिए वो है साढ़े सात से आठ परसेंट के अराउंड। वहीं अगर Self-Employed है तो seven point five five to eight point one zero percent है। तो यहाँ पे मैंने मान लिया जो ये जो रेंज लिखी हुई है सेवन फिफ्टी से एट, इसका मतलब ये होता है कि इस पर होता है आपका क्रेडिट स्कोर पे डिपेंड करता है। अगर आपका जो क्रेडिट स्कोर है वो सात सौ पचास या आठ सौ के आसपास का है तो जो बैंक होगी वो आपको अपने लोएस्ट इंटरेस्ट रेट जो सेवन पॉइंट फाइव जीरो चल रहा है उस पर जो है Home Loan प्रोवाइड कर देगी। वहीं अगर आपका सिविल स्कोर जो है वो सात सौ या साढ़े छः सौ के भी नीचे है तो जो है आपको बैंक हाई इंटरेस्ट रेट पर जो है चार्ज करेगी, तो आपको यहाँ पे आठ परसेंट का जो है इंटरेस्ट रेट देना पड़ सकता है Home Loan पे। तो अभी के लिए मैंने मान लिया कि आपका सिविल स्कोर जो अच्छा है तो आपको सेवन पॉइंट फाइव जीरो पे लेना पड़ेगा। तो हम चलते हैं एलिजिबिलिटी कैलकुलेटर पर, यहाँ पे जो है हम इंटरेस्ट रेट कर देते हैं सेवन पॉइंट फाइव परसेंट।
यहाँ पे जाइए हमने 7.5 कर दिया। अब देखिएगा आपका जो है यहाँ पे कैलकुलेट करके आ जाएगा कि आप कितना लोन लेने के लिए एलिजिबल हो। तो आप Home Loan लेने के लिए एलिजिबल हो दस लाख तिरानवे हज़ार सत्तावन रुपये जो है ये आप जो है Home Loan लेने के लिए एलिजिबल होगे। अगर आपकी जो है Monthly सैलरी पच्चीस हज़ार रुपये है, आप टेन्योर दस सालों के लिए ले रहे हो और रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको साढ़े सात परसेंट के अराउंड मिलेगा। अब हम कुछ और भी बातें कर लेते हैं कि मान लीजिए जो है अगर आप एग्जिस्टिंग कस्टमर होंगे तो देखते हो लोन में तो जो आप लोन अमाउंट ले जा रहे हो उसमें क्या फ़र्क पड़ता है। तो अगर मैंने यहाँ पे यस कर दिया तो देखिएगा आपको यहाँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप कस्टमर हैं या नहीं है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपका जो लोन अमाउंट है वो सेम रहेगा। अब यहाँ पे जो है मान लीजिए, अब मान लीजिए कि आपकी जो EMI मान लीजिए जाती, तो अब मान लिया कि जो है आपकी जो है एग्जिस्टिंग EMI कोई चल रही, मान लीजिए आपने पहले कभी कुछ टीवी फ्रिज वगैरह में अगर ले रखा है तो आपको जो है हज़ार रुपये जो है आपकी Monthly EMI जा रही है। तो अब देखिए आपका जो लोन है वो कितना हो जाएगा। अब देखिए आपके लोन में है थोड़ी सी कमी आएगी, यहाँ पे नौ लाख अड़सठ हज़ार आठ सौ तेरह रुपये ये है जो अब आपको यहाँ पे लोन मिल सकता है इतना। तो ऐसे जो है आप यहाँ से एलिजिबिलिटी कैलकुलेटर से अपना जो है चेक कर सकते हो कि अगर आपकी पच्चीस या जितनी भी आपकी सैलरी है तो उसके हिसाब से आप अपना लोन अमाउंट और यहाँ पे जितने भी आपको दिए हुए हैं टेन्योर कितने सालों के लिए लेना है और Monthly EMI कोई चल रही नहीं चल रही है, Salaried हो, तो ऐसे आप यहाँ पे लोन जो अमाउंट है वो अपना देख सकते हो। अब हम चलते हैं सबसे मेन काम के लिए कि अगर मान लीजिए आपकी पच्चीस हज़ार सैलरी है तो आपको जो लोन मिल सकता है वो मिल सकता है दस लाख तिरपन हज़ार सत्तावन रुपये। अब हम इससे जो अगर आप अगर आप Home Loan लेने जा रहे हो इतने का दस लाख तिरपन हज़ार का, तो आपकी Monthly EMI क्या बनेगी ये आप कैसे कैलकुलेट करोगे, तो ये हम कैलकुलेट करके आपको बताते हैं कि आपकी Monthly EMI कितनी बनेगी। और अगर आप Kotak Mahindra bank से ही जो है Home Loan लेने जाते हो तो आप जो है कितनी Monthly EMI आपकी बनेगी अगर आप दस लाख का Home Loan लेने जाते हो लगभग। तो हम चलते हैं EMI calculator पर। यह है बेस्ट EMI calculator. यहाँ पे आप Home Loan के सेक्शन पे आइएगा और यहाँ पे अमाउंट डाल दीजिएगा Home Loan का दस लाख। तो मैंने यहाँ पे अमाउंट डाल दिया दस लाख रुपए। अब इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट रेट अभी मैंने बताया कि आपको जो है अगर home loan interest rate for salaried individual है, अगर आपका जो है क्रेडिट स्कोर अच्छा है तो जो है बैंक होगी आपको लोएस्ट इंटरेस्ट रेट पर Home Loan प्रोवाइड कर देगी। तो मैंने seven point five zero interest rate पर मान लिया, तो यहाँ पे इंटरेस्ट रेट 7.50 पर है। अब उनको लेना है मान लीजिए दस साल के लिए, तो यहाँ पे हमने दस साल डाल दिया। अब जो Monthly EMI बनेगी वो आपके कैलकुलेट करके आ जाएगी कितना आप टोटल इंटरेस्ट दोगे। तो Monthly EMI जो आपकी बनेगी वो बनेगी ग्यारह हज़ार आठ सौ सत्तर रुपये। टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आपको चार लाख चौबीस हज़ार चार सौ इक्कीस रुपये। टोटल पेमेंट आपको जो करनी होगी बैंक को वापस वो करनी होगी चौदह लाख चौबीस हज़ार चार सौ इक्कीस रुपये। फिर आप पाई चार्ट पे काफ़ी डिटेल में यहाँ से देख सकते हो। प्रिंसिपल लोन अमाउंट जो आपने लिया है दस लाख का वो होगा 70.2% और टोटल इंटरेस्ट जो आप चुका रहे हो चार लाख चौबीस हज़ार चार सौ इक्कीस वो होगा 29.8%।
फिर आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे और भी काफ़ी डिटेल में दी हुई है। तो यहाँ पे आप अपनी EMI जो है शेड्यूल करा सकते हो। तो EMI मान लीजिए, हमने मान लिया कि आपकी EMI जो है वो जुलाई महीने से चालू होगी, तो जुलाई महीने से चालू होगी। अब यहाँ पे ग्राफ के माध्यम से आप अपना जो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट देख सकते हो, हर ईयर का कितना कितना बनेगा। तो 2022 में आपका प्रिंसिपल जो होगा वो दोगे आप चौंतीस हज़ार दो सौ बावन रुपये जुलाई महीने से दिसंबर महीने तक का। उसके बाद इंटरेस्ट दोगे आप छत्तीस हज़ार नौ सौ अड़सठ रुपये और टोटल पेमेंट जो आपको 2022 में जुलाई से दिसंबर तक करनी होगी वो करनी होगी इकहत्तर हज़ार दो सौ इक्कीस रुपये। ऐसे आप 2023 का चेक कर सकते हो। इसमें देखिए आपका प्रिंसिपल जो होगा जनवरी महीने से पूरा दिसंबर महीने तक का होगा, तो यहाँ पे बनेगा बहत्तर हज़ार चार सौ अड़सठ रुपये। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ बयालीस रुपये। फिर यहाँ पे आप डिटेल में जो है आने वाले जितने भी ईयर के लिए आपने ले रखा है यहाँ से डिटेल में अपना प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अलग-अलग चेक कर सकते हो। फिर और नीचे आइएगा तो यहाँ से आप जो है अपने किसी भी ईयर के किसी भी मंथ का जो है EMI देख सकते हो। पहले EMI तो आपका बनेगा ग्यारह हज़ार आठ सौ सत्तर। अब इसमें मेरा कितना प्रिंसिपल और कितना इंटरेस्ट जा रहा है वो भी आप यहाँ से डिटेल में चेक कर सकते हो। तो जुलाई महीने में जो आपका प्रिंसिपल लगेगा वो लगेगा पाँच हज़ार छः सौ बीस, इंटरेस्ट लगेगा आपका छः हज़ार दो सौ पचास रुपये, टोटल पेमेंट आपको करनी होगी ग्यारह हज़ार आठ सौ सत्तर रुपये। तो ऐसे जो है अपने हर मंथ का यहाँ से डिटेल में चेक कर सकते हो, किसी भी ईयर के किसी भी मंथ का जो है यहाँ पे डिटेल में सब चेक कर सकते हो। आपको प्रिंसिपल और प्लस इंटरेस्ट अलग-अलग यहाँ से डिटेल में बताया जाएगा। तो इस साइट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार जाइएगा और इसको जरूर चेकआउट करिएगा अगर आप जो है Home Loan लेने जा रहे हो।
तो चलिए अब हम आपको एक साइट के बारे में बताते हैं, ऑल बैंक्स लोन ऑफर। यहाँ पे आपको सारे बैंकों के important home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan से रिलेटेड इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे और कुछ अगर डिस्काउंट ऑफर चल रहे होंगे तो आपसे आपको मिल जाएंगे। तो इस साइट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार इसको चेकआउट करना मत भूलिएगा।
इस वीडियो में हमने बात करी कि अगर आप जो है पच्चीस हज़ार आपकी Monthly सैलरी है तो आप कितना जो है Home Loan ले सकते हो, और उस Home Loan पे हम जो है आपकी Monthly EMI भी हमने आपको कैलकुलेट करके बता दी और कहाँ से कैलकुलेट कर सकते हो आप Monthly EMI वो भी हमने बता दिया। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।